आकाशवाणी मध्य प्रदेश से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं शरद बाघेला। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज आकाशवाणी पर मन की बात कार्यक्रम में अपने विचार साझा करेंगे। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा कि अयोध्या की तरह चित्रकूट का भी विकास किया जाएगा। जनजातीय संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए मध्यप्रदेश में ट्राइबल कैफेटेरिया स्थापित होंगे और महिला क्रिकेट में भारतीय टीम का मुकाबला न्यूजीलैंड से आज डेढ़ बजे अहमदाबाद में होगा। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज सुबह 11 बजे आकाशवाणी पर मन की बात कार्यक्रम में देश विदेश के लोगों के साथ अपने विचार साझा करेंगे। ये मासिक रेडियो कार्यक्रम की 115वीं कड़ी होगी। ये कार्यक्रम आकाशवाणी और दूरदर्शन के सभी नेटवर्क, आकाशवाणी समाचार वेबसाइट और news on AIR mobile app पर प्रसारित किया जाएगा। इसे आकाशवाणी समाचार, डीडी न्यूज़, प्रधानमंत्री कार्यालय और सूचना तथा प्रसारण मंत्रालय के यूट्यूब चैनलों पर भी सीधा प्रसारित किया जाएगा। हिंदी में प्रसारण के तुरंत बाद क्षेत्रीय भाषाओं में भी इस कार्यक्रम को प्रसारित किया जाएगा। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा कि अयोध्या में 500 वर्ष के अंतराल के बाद रामलला की प्राण प्रतिष्ठा हुई है। तब से पूरे देश में सनातन संस्कृति की धारा बह रही है। चित्रकूट के कण कण में भगवान राम की महिमा व्याप्त है। अयोध्या की तरह तीर्थ स्थल चित्रकूट का भी विकास किया जाएगा। मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की सरकार दोनों मिलकर चित्रकूट के विकास में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव कल सतना ज़िले के चित्रकूट में संस्कृति विभाग द्वारा आयोजित श्री राम कथा के विविध प्रसंगों पर आधारित सात दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय श्री रामलला महोत्सव के समापन समारोह को संबोधित कर रहे थे। इस मौके पर संस्कृति, पर्यटन एवं धर्मस्व राज्य मंत्री धर्मेंद्र सिंह लोधी, अन्य जनप्रतिनिधि समेत गणमान्य नागरिक उपस्थित रहे। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने कहा कि श्री राम के जीवन के हर चरित्र और प्रसंग हमें जीवन मूल्यों की शिक्षा और प्रेरणा देते हैं। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने कहा कि राम की लीला को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मलेशिया, इंडोनेशिया, थाईलैंड, कंबोडिया में भी प्रेरणा के रूप में पहुँचाने वाले हमारे हमारे कलाकार हैं। प्रदेश का स्थापना दिवस धूमधाम के साथ मनाने की तैयारी की जा रही है। इस बार स्थापना दिवस पर दीपावली पर्व का संयोग बना है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने स्थापना दिवस पर चार दिन के कार्यक्रम के संबंध में चर्चा की। भोपाल के लाल परेड पर 30 अक्टूबर को विशेष कार्यक्रम में भारतीय सेना की ओर से बैंड प्रदर्शन और अन्य कार्यक्रम आयोजित किए जाएँगे। एक नवंबर को ऐतिहासिक स्मारकों और महापुरुषों की प्रतिमाओं की साफ़ सफ़ाई एवं बाजारों में सौंदर्यीकरण किया जाएगा। महत्वपूर्ण स्थलों पर उनहत्तर दीपक जलाए जाएँगे। भोपाल के साथ ही जिलों में भी स्थानीय परिस्थितियों के अनुसार विभिन्न गतिविधियाँ संपन्न होंगी।
मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा कि दीपावली पर सभी के मन में वोकल फॉर लोकल का भाव रहना चाहिए। उन्होंने कहा कि दिया बाती बनाने वाले, साफ़ सफ़ाई व श्रृंगार की सामग्री बनाने वालों और ऐसी ही गतिविधियों में स्थानीय स्तर पर लगे व्यक्तियों और उनके परिवारों से मिलकर दीपावली पर्व के उत्साह और उल्लास का प्रकटीकरण होता है। डॉक्टर यादव ने कहा कि हम सबका ये सामूहिक प्रयास हो कि गरीब और मजदूर परिवार का कोई भी सदस्य भूखा न रहे। सबके जीवन में दीपावली का आनंद हो। हम सामूहिक दायित्व के रूप में दीपावली का पर्व मनाएँ। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा कि मध्यप्रदेश के प्रमुख पर्यटन स्थलों पर जनजातीय संस्कृति को बढ़ावा देने और स्थानीय जनजातीय समुदाय को आर्थिक रूप से सशक्त बनाने के उद्देश्य से राज्य सरकार ट्राइबल कैफेटेरिया स्थापित कर रही है। इसमें स्थानीय जनजातीय व्यंजन, हस्तशिल्प और पारंपरिक सजावट उपलब्ध होगी, जिससे पर्यटक एक अनोखे सांस्कृतिक एवं पारिवारिक अनुभव का आनंद ले सकेंगे। प्रदेश के सिवनी ज़िले में पेंच नेशनल पार्क के समीप टूरिया गाँव में, बालाघाट ज़िले में कान्हा नेशनल पार्क के पास और धार ज़िले में मांडू में ट्राइबल कैफेटेरिया निर्माणाधीन है। इन कैफेटेरिया के ज़रिए पर्यटकों को क्षेत्रीय जनजातीय संस्कृति, खानपान, व्यंजन और शिल्पकारी से रूबरू होने का अवसर मिलेगा। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने कहा कि इस पहल का उद्देश्य न केवल पर्यटन को बढ़ावा देना है, बल्कि स्थानीय जनजातीय समुदाय को रोज़गार के अवसर उपलब्ध कराना है। अब समाचारों में वक्त है एक ब्रेक का।
ये समाचार आप आकाशवाणी मध्य प्रदेश से सुन रहे हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब पर Madhya Pradesh news All India Radio channel पर और फेसबुक के साथ ही एक्स प्लेटफॉर्म पर A I R news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot G O V dot I N पर या news on A I R app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय ने सभी जिला कलेक्टर और जिला मजिस्ट्रेट को उन निर्माताओं और खुदरा विक्रेताओं के खिलाफ एक राष्ट्रव्यापी अभियान शुरू करने के निर्देश दिए हैं, जो दोपहिया सवारों के लिए गैर अनुपालन वाले हेलमेट बेचते हैं। विभाग की सचिव निधि खरे ने कहा कि ये पहल बाज़ार उपभोक्ताओं को भारतीय मानक ब्यूरो बीआईसी प्रमाणित उत्पादों के बारे में शिक्षित करने के लिए ज़रूरी है। उन्होंने सभी हितधारकों से नागरिकों की सुरक्षा के लिए इस अभियान में सक्रिय रूप से भाग लेने का आग्रह किया है। भारतीय महिला क्रिकेट टीम अहमदाबाद में आज तीन मैचों की श्रृंखला के दूसरे एकदिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच में न्यूजीलैंड के साथ खेलेगी। ये मैच भारतीय समय के अनुसार दोपहर डेढ़ बजे शुरू होगा। इससे पहले भारत ने बृहस्पतिवार को अहमदाबाद के NARENDRAMODI स्टेडियम में श्रृंखला के पहले मैच में न्यूजीलैंड को उनसठ रन से हराया। मनिका बत्रा ने फ्रांस में डब्ल्यूटीटी चैंपियंस मोंटपेलियर 2024 टूर्नामेंट के शीर्ष आठ में पहुँचने वाली पहली भारतीय टेबल टेनिस खिलाड़ी बनकर इतिहास रचा है। हालाँकि क्वार्टर फाइनल में वे चीन की कियान तियानई से तीन शून्य से हार गईं। विश्व में तीसवीं वरीयता प्राप्त बत्रा ने विश्व की चौदहवें नंबर की खिलाड़ी रोमानिया की बर्नाडेट स्कोजोक्स को तीन एक से हराकर क्वार्टर फाइनल में जगह बनाई थी।
अब कुछ समाचार संक्षेप में। कर्मचारी राज्य बीमा ईएसआई योजना के अंतर्गत इस साल अगस्त में बीस लाख चौहत्तर हजार नए कर्मचारियों ने नामांकन कराया है। श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के अनुसार अगस्त में अट्ठाईस हजार नौ सौ सत्रह नए प्रतिष्ठानों को ईएसआई योजना के दायरे में लाया गया है। बैतूल जिला में मिलावट से मुक्ति अभियान के तहत खाद्य पदार्थों का विक्रय करने वाले प्रतिष्ठानों से सैंपल लिए जाने की कार्रवाई की जा रही है। खंडवा के कृषि विज्ञान केंद्र में किसान सम्मेलन एवं संगोष्ठी का आयोजन किया गया। इसमें प्रधानमंत्री सूक्ष्म खाद्य उद्योग उन्नयन योजना अंतर्गत प्रोसेसिंग इकाई लगाने के लिए किसानों को प्रशिक्षण दिया गया। नईदिल्ली में क्रीड़ा भारती के राष्ट्रीय पदाधिकारियों के प्रतिनिधिमंडल ने केंद्रीय खेल मंत्री मनसुख मांडविया से भेंट कर ग्रामीण क्षेत्रों में भारतीय खेलों के विकास पर चर्चा की। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज आकाशवाणी पर मन की बात कार्यक्रम में अपने विचार साझा करेंगे। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा कि अयोध्या की तरह चित्रकूट का भी विकास किया जाएगा। जनजातीय संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए मध्यप्रदेश में ट्राइबल कैफेटेरिया स्थापित होंगे। और महिला क्रिकेट में भारतीय टीम का मुकाबला न्यूजीलैंड से आज डेढ़ बजे अहमदाबाद में होगा। इसी के साथ इस बुलेटिन में बस इतना ही। दीजिए अनुमति। नमस्कार।